एक आज बहुत जोरदार आसव बनाया है। आप में से दारू कितने लोगों ने पिया, ईमानदारी से बोलना। दारू हाथ हिलाइयो, अब तो छोड़ दिए ना, ठीक है। जिनके दारू पीने की आदत नहीं छूटती उनके लिए हमने एक दवाई बना दी है, उसका नाम है द्राक्षासव। क्या है बोलो, जोर से ताली बजाओ। ये कल का नया आविष्कार है, बहुत दिनों से लोग कह रहे थे, पहली बार मैंने 30 सालों में पहली बार बनवाई फिर ये। अब लोग बहुत से यही बोलेंगे बाबा ने नई दारू बना दी, नई वाइन बना दी। अब बोलने तो जमाना तो बोलता रहेगा, लेकिन इतनी बढ़िया है, पीने में टेस्ट ऐसा अंगूर जैसा। और वाइन तो है बकवास चीज, इस, इसको जो पी लेगा ना, जिनके भी परिवारों में लोग दारू नहीं छोड़ पाते हैं, सब ध्यान से सुन लो, आस्था पर करोड़ों लोग सुनते हैं, और जिनको वायरल करना हो अपने ऐसी तैसी कराओ, वायरल कर दो। ये कोई दारू नहीं है, ये द्राक्षासव है, और इसका जो अल्कोहल लेवल है वो बिल्कुल कंट्रोल में रहता है, सात से साढ़े सात से साढ़े आठ नौ मैक्सिमम, दस से नीचे नीचे। और इसका असर ये होता है, ब्रेन सिस्टम एकदम रिलैक्स हो जाता है, नींद बहुत अच्छी आती है। ब्रेन और नर्वस सिस्टम, जिनके दारू पी पी करके भी हाथ कांपने लगते हैं, और जिनका पेट पूरा बैठ जाता है दारू पी पी करके, जिनको बीपी हो जाता है, हार्ट की प्रॉब्लम हो जाती है, फैटी लीवर हो जाता है, और भी बहुत सा कबाड़ा हो जाता है, भट्ठा बैठ जाता है पाचन तंत्र का। आप लोग एक बार जो कभी जिसने दारू भी नहीं पी, पी के देखना। मैंने सबसे पहले कल मैंने टेस्ट किया भाई, दारू नहीं है ये, नहीं तो मैं साधु होकर क्यों पीता भाई। हाँ हाँ, और सबसे पहले डॉक्टर नीरज को पिलाऊंगा। ए मेरे कमरे में रखा हुआ लेकर के आओ, अभी पिलाता हूं सुबह से शीघ्रम। अभी जो है सुबह मुहूर्त करते हैं, ब्रह्म मुहूर्त, मेरे कमरे में रखी हुई है, कल लेकर के आया था वो मेरा, उसको पूछ लो कमांडो को, जो है वो करके आया। तो द्राक्षासव, जिनको भूख नहीं लगती, पाचन ठीक नहीं रहता, ताकत नहीं है, कमजोरी लग रही है जी, हीमोग्लोबिन नहीं बढ़ रहा जी, क्या करें जी, मरे जा रहे हैं जी, द्राक्षासव पी लो, अब पेट एकदम फर्स्ट क्लास, हीमोग्लोबिन टनाटन बढ़ेगा। सात दिन में चौदह हीमोग्लोबिन की गारंटी। कितनी? चौदह। जिनका सात है सीधा बारह चौदह। वो जो अनार, गाजर, चुकंदर, खजूर और ये सब तो खिलाते पिलाते, वीट ग्रास, ये सब ठीक है। क्या A B C D juice पिलाते हैं ये हमारे डॉक्टर साहब। ए माने आंवला, बी माने बीट, सी माने कैरेट, डी माने टर्मरिक।
<laughs> ABCD जूस पिला दे तो ये नए नए नाम रख लेते हैं तो सुविधा रहे उससे जो है। तो खैर, ये पाचन तंत्र के लिए, भूख के लिए, कफ कोल्ड के लिए, एनर्जी के लिए, इम्यूनिटी के लिए, और जिनको नींद नहीं आती बिना दारू पिए, बिना बियर पिए, बिना वाइन पिए, उनके लिए। <laughs> और जिनका ये कहते हैं कुछ ना वो दिमाग काम नहीं कर रहा, जिनका दिमाग काम नहीं कर रहा <laughs> वो बहन जी हमारी उनकी तरफ इशारा कर रही है, बोले ये ऐसे ही बोलते थे <laughs> ऐसे ही बोलते थे ना। <laughs> तो फिर इसको पी सकते हो, लेकिन 4 चम्मच पीनी है, पूरी बोतल मत खिसका देना।